Hello everyone, welcome to Quantsapp. मेरा नाम धर्मेंद्र राजभर है। आज हम बात करेंगे कि किसी पर्टिकुलर स्टॉक में जब हम ट्रेड करते हैं, उसके ऑप्शन में ट्रेड करते हैं, चाहे आप स्टॉक को ले लीजिए या फिर हम इंडाइसिस को ले लीजिए, दोनों में हम किसी के ऑप्शन को बॉटम से कैसे पकड़ सकते हैं हम ये जानेंगे आज, ठीक है। सो बॉटम से अगर हम ऑप्शन पकड़ते हैं तो हमें एक बहुत बड़ा मूव कैप्चर करने में आसानी होती है, राइट। सो पहले हम देखेंगे चार्ट पे कि कहाँ कहाँ पर किसी पर्टिकुलर स्टॉक का बॉटम बना था और उसके मुताबिक हम उसमें कैसा ट्रेड ले सकते हैं, ठीक है। सो पहले हम देखेंगे कि कोई भी स्टॉक जब मूव करता है तो लोग उसका बॉटम कैसे करते हैं, ठीक है। अभी देखिए बॉटम लोग दो तरीके से पकड़ते हैं, ठीक है। मतलब बॉटम का मतलब दो तरीका होता है पकड़ना। अभी बॉटम को कैसे पकड़ेंगे हम वो जानेंगे, ठीक है। सो मान लीजिए स्टॉक इस तरीके से ऐसा मूव करके आया, यहाँ पर ऊपर हाई बनाया, फिर ऐसे ऐसे हाई बनाया और वहाँ से फिर ऐसे ऐसे नीचे जाता है, फिर यहाँ पर कुछ साइडवेज बनाता है, अगेन साइडवेज बना के फिर यहाँ पर कहीं पर बना के फिर ऐसे ऐसे मूव करके काफ़ी ऊपर चला जाता है, ठीक है। तो स्टॉक बहुत ऊपर से आया, ठीक है, यहाँ पर नीचे आया, तो मैं ये कह सकता हूँ कि अगर हम यहाँ पर इसका कोई ऑप्शन बाय करते हैं, ठीक है, कॉल ऑप्शन यहाँ पर हम इसको बाय करते हैं या फिर कोई फ्यूचर इसको बाय करते हैं, तो हम ये कहेंगे कि हमने इसको बॉटम से पकड़ा, राइट। एक कॉमन परसेप्शन लोगों का यही है कि अगर स्टॉक ऐसे नीचे आ रहा है तो मैंने उसको यहाँ पर बॉटम से पकड़ा। सिमिलरली ये आप देख सकते हो, ये एक पर्टिकुलर लेवल है, तो यहाँ पर अगर मैंने पुट ऑप्शन बाय किया, ठीक है, तो ये अंडरलाइन एसेट है, तो अंडरलाइन एसेट आपको ऑब्वियसली ऊपर रेजिस्टेंस के यहाँ पर दिखेगा, तो वहाँ पर हम शॉर्ट करेंगे। लेकिन ये अगर आप पुट का चार्ट देखोगे तो ये चार्ट आपको कुछ ऐसे दिखेगा, ऐसे करके ऐसे ऐसे दिखेगा, और ये जो यहाँ नीचे है ये ऐसे करके ऊपर जाके ऐसे दिखेगा। तो मैं ये कहूँगा कि मैंने पुट ऑप्शन को मैंने यहाँ पर कैच किया। इन शॉर्ट अंडरलाइन जब ऐसे रेजिस्टेंस के पास था तो मैंने वहाँ पर उसको शॉर्ट किया और इस तरीके से मुझे रिटर्न मिला, ठीक है। एक बॉटम का ये तरीका है। अभी यहीं पर अगर मैं बॉटम का दूसरा तरीका बताऊं, ठीक है, मतलब ये है कि मैं ये कहूँगा कि स्टॉक ऐसे ऐसे थोड़ा, I am sorry, stock आप देखोगे ऐसे ऐसे थोड़ा थोड़ा ऐसा मूव किया, थोड़ा सा नीचे आया, फिर ऐसे ऐसे गया, फिर ऐसे ऊपर आया, फिर ऐसे ऐसे नीचे गया, यहाँ पर घूम रहा है, फिर इसने क्या किया, यहाँ पर ब्रेक करके फिर ऐसे ऐसे करके ऊपर गया, ठीक है, राइट। ये स्टॉक कुछ ऐसे हो सकता है, इसके पहले स्टॉक ऐसे यहाँ पर नीचे रहा हो, फिर ऐसे ऊपर आया हो, ठीक है। तो ये जो लेवल्स है इसको ब्रेक करके ये ऊपर जाने की कोशिश करता है, ठीक है। तो मान लीजिए इसको मैंने यहाँ पर कैच किया या यहाँ पर कैच किया, ठीक है। अभी ये काफ़ी दिनों से यहाँ पर साइडवेज था, ठीक है, भले ये नीचे से जा रहा है, अभी नीचे से यहाँ तक इसने मूव किया है कुछ मान लीजिए 2% या मैक्स टू मैक्स 5%, राइट। अभी यहाँ से जब स्टॉक ने मूव किया तो मान लीजिए यहाँ पर 15% या 20% मूव इसने दिया है। तो मैं ये कहूँगा कि अगर मैंने यहाँ पर कोई कॉल ऑप्शन अगर मैंने बाई किया है तो मैंने बॉटम पे बाई किया, राइट। तो यहाँ पर अगर मैंने कोई कॉल ऑप्शन को बाई किया है तो मैं कहूँगा कि ये मेरा बॉटम है, कि मैंने बॉटम से किसी ऑप्शन को पकड़ा है, ठीक है। तो दो तरीके से लोग ऑप्शन के बॉटम को पकड़ते हैं, तो ये दोनों तरीका इस तरीके से, ठीक है। अभी हम जानेंगे कि कौन सा ऐसा टूल है जिसको हम यूज करके ऐसा बॉटम को पकड़ सकते हैं, ठीक है। सो वो टूल का नाम है Relative Performance Graph, जिसको मैं यूज करके ऑप्शन के बॉटम को आसानी से पकड़ सकता हूं, ठीक है। तो चलिए चलते हैं Relative Performance Graph में, ठीक है। सो यहाँ पर आप ऑप्शन देख रहे हो, ये हमारा Quantsapp का एप्लीकेशन है, ठीक है। सो यहाँ पर ट्रेडिंग है, ट्रेडिंग में क्वांट मॉडल में पहला ही ऑप्शन है Relative Performance Graph, ठीक है, Relative Performance Graph. तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि किस तरीके से यहाँ पर स्टॉक का मूवमेंट हुआ है, ठीक है। सो अभी मैं आपको पूरे quadrants के बारे में थोड़ा एक्सप्लेन कर देता हूँ, फिर हम जानेंगे कि उसमें हम ट्रेड कैसे लेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर आपको चार quadrants मिल रहे हैं, ठीक है, चार quadrants है आपको। यहाँ पर weak quadrant है, progressive है, उसके बाद आपको यहाँ पर तीसरा quadrants है strong, फिर एक quadrants है आपका laggard, ठीक है। एक quadrants आपका यहाँ पर laggard है, क्लियरली आप देख रहे हैं, ठीक है। सो weak वाला जो quadrants है, यहाँ पर ज्यादातर जो स्टॉक है ना वो काफी weak है, मतलब उसका प्राइस है काफी, उसमें वीकनेस है, ठीक है, काफी वीकनेस है। हम ये भी कह सकते हैं कि वो सपोर्ट के पास है, ठीक है, वोलेटिलिटी थोड़ी कम है ये भी बोल सकते हैं, बट ज्यादातर हम कहेंगे कि वो सपोर्ट के पास है और वीकनेस है, ठीक है। तो अगर कोई भी स्टॉक weak में है, हो सकता है कि वो स्टॉक फर्दर नीचे चला जाए, फर्दर डाउन साइड वो चला जाए, फर्दर वो डाउन साइड चला जाए, ठीक है। तो ये weak quadrant का एक डेफिनेशन है कि weak quadrant में अगर कोई स्टॉक रहता है तो हो सकता है कि वो नीचे चला जाए, ठीक है, तो उसमें हम कोई बुलिश वाला पोजीशन नहीं बनाएंगे, राइट। अभी आता है progressive जोन। तो progressive जोन में अगर कोई स्टॉक आता है, जैसे यहाँ पर ये स्टॉक है, अगर progressive जोन में कोई स्टॉक आता है तो यहाँ पर बोला जाता है कि उसमें एक बुलिशनेस आई हुई है, उसमें एक ये कह सकते हैं कि बुलिशनेस जनरेट हुआ है, तो हो सकता है कि ये स्टॉक अप ट्रेंड जा सकता है यहाँ से, ठीक है। तो एक डेटा के मुताबिक अगर कोई स्टॉक progressive जोन में आता है तो एक इंडिकेशन है कि ये स्टॉक का बुलिशनेस स्टार्ट हुआ है। तो अगर मुझे ट्रेड बनाना है तो मैं उसमें ट्रेड बना सकता हूं, क्योंकि इंडिकेट कर रहा है कि वो स्टॉक बुलिश हो सकता है, ठीक है। तो progressive जोन का किस्सा यही है कि अगर कोई स्टॉक progressive जोन में है तो स्टॉक में बुलिशनेस आया हुआ है, ठीक है। सिमिलरली कोई स्टॉक अगर आपको strong जोन में है तो मैं ये कह सकता हूं कि ये अपना मोमेंटम पे है, ठीक है, ये अपना मोमेंटम पकड़ा हुआ है, ठीक है। हम ये भी कह सकते हैं कि ये पीक लेवल पे पहुंचा हुआ है अगर सामने कोई रेजिस्टेंस है, ठीक है, सामने कोई रेजिस्टेंस हम देख सकते हैं, ऑलराइट, सो strong zone में जनरली कोई स्टॉक जाता है तो हम क्या करते हैं, थोड़ा होल्ड करते हैं, थोड़ा और भी अच्छा मुझे उसमें प्रॉफिट मिल सकता है, ठीक है। तो strong जोन दर्शाता है कि ये स्टॉक मोमेंटम में है, अप ट्रेंड में है, ठीक है। सिमिलरली जो laggard जोन है ये इंडिकेट करता है कि कोई भी स्टॉक अगर यहाँ पर एंटर करता है तो उसमें एक बेरिशनेस आई हुई है, उसमें एक बेरिशनेस आया हुआ है, तो वो जो स्टॉक है वो नीचे जा सकता है, तो मैं इसमें एक बेरिश वाला ट्रेड इसमें बना सकता हूं। ओके, तो ये चारों quadrants का डेफिनेशन है। बीच वाला जो जोन है ये न्यूट्रल जोन है, ये वाला न्यूट्रल जोन है, ये हमें कुछ नहीं दर्शाता है, तो यहाँ पर अगर कोई स्टॉक रहता भी है तो उसमें हमें कोई ट्रेड नहीं बनाना चाहिए। ओके, सो अभी मैं देखूंगा कि इसमें मुझे ट्रेड बनाना कैसे चाहिए, ठीक है। तो अगर कोई स्टॉक weak जोन में है, यहां से निकल के progressive जोन में ऐसे एंटर करता है, ठीक है, ऐसे यहां पर एंटर करता है। अब चाहे एंटर यहां करे या यहां करे या यहां करे, कोई फर्क नहीं पड़ता, वो progressive जोन में यहां पर एंटर करना चाहिए, कहीं से भी करे, ठीक है। ज्यादातर आप देखो कि वो weak जोन में से निकले और इस लेवल पर वो एंटर करे, तो मैं उसमें एक पोजीशन बना सकता हूं, ठीक है। अभी उस पर्टिकुलर लेवल पे आप चार्ट पे जाके भी बना सकते हो और वो चार्ट पे आपको रियल टाइम वहां पर आपको प्राइस मिलेगा, तो प्राइस देखकर आप उसमें एक पोजीशन बना सकते हो, ठीक है। अभी ये स्टॉक अगर यहां से निकल के सीधा जाता है strong जोन में, ठीक है, strong जोन में, तो यहां पर आप दो तीन चीज कर सकते हो। पहला, आप देख सकते हो कि आपको पीएनएल कितना मिल रहा है, प्रॉफिट एंड लॉस कितना हो रहा है, क्योंकि प्रॉफिट ही होगा ज्यादातर, लॉस तो नहीं, क्योंकि ये इसमें गया हुआ है। तो strong जोन में जाने से आप ये देखोगे कि अगर आपको प्रॉफिट वहां पर जो आपका बेस प्राइस है वहां से 3-4% का मूव अगर आपको दिया है और उस प्रॉफिट में आप खुश हैं तो एग्जिट आप कर सकते हैं, अदरवाइज आप होल्ड कर सकते हैं। और होल्ड करने का कंडीशन ये है कि आप एक बार डेटा को चेक करिए, ठीक है, ओपन इंटरेस्ट को चेक करिए कि ये किसी रेजिस्टेंस के पास है या रेजिस्टेंस को ब्रेक किया है। अगर रेजिस्टेंस को ब्रेक किया है तो आप होल्ड कर सकते हो, ये फर्दर आपको 2-3% रिटर्न आपको और भी दे सकता है, उससे ज़्यादा भी दे सकता है। कितनी बार ये होता है कि यहीं से यहीं पर स्टॉक जो मूवमेंट किया है उसने आपको 20 से 30% का रिटर्न दिया है, ठीक है, तो आपको एक बड़ा रिटर्न यहाँ पर दे सकता है। ओके, सो यहाँ पर हमें एक बुलिशनेस वाला ट्रेड बना कि weak से progressive में गया, मैंने बाय किया और यहाँ से strong में गया, मैंने होल्ड किया, अगर मुझे वो रेजिस्टेंस ब्रेक होता हुआ दिख रहा है, नहीं तो मैं अपना प्रॉफिट बुक करके एग्जिट कर सकता हूँ, ठीक है। सिमिलरली अगर कोई स्टॉक strong में से निकल के laggard में एंटर करता है यहाँ पर, तो मेरा उसमें एक बेरिश ट्रेड बनता है। तो मैं यहाँ पर क्या करूँगा, या तो किसी फ्यूचर मतलब उस स्टॉक का फ्यूचर को सेल कर सकता हूँ, नहीं तो मैं option strategy option strategy बना के मैं उसमें ट्रेड ले सकता हूँ, ठीक है। क्योंकि ये एक पोजिशनल ट्रेडिंग टूल है तो आपको option strategy बनाना चाहिए ताकि आपका रिस्क डिफाइन हो कि आपका मैक्सिमम इतना ही लॉस हो सकता है, ठीक है। और ये जैसे यहाँ से निकल के वीक जोन में आता है, तो जैसा हमने डिस्कस किया था कि वीक जोन भी कैसा है, प्राइस कमजोर है और फर्दर नीचे जा सकता है। अगर उसने सपोर्ट को ब्रेक किया हो तो मैं उसमें होल्ड कर सकता हूँ, वहाँ पर मुझे और अच्छा प्रॉफिट मिल सकता है, ठीक है। तो ये था हमारा Relative Performance Graph tool, ठीक है। अभी हम इसमें देखेंगे कि किस तरीके से मेरा इसमें एक अच्छा ट्रेड इसमें बन सकता है। मतलब मैं ये देखूंगा कि अगर I am sorry, ये हमने देख लिया कि कैसे ट्रेड इसमें बन सकता है। अभी इसमें बास्केट जो मैंने क्रिएट किया है, तो यहाँ पर आप जाके क्रिएट बास्केट पर आप क्लिक कर सकते हो और बास्केट आप बना सकते हो। तो ये हम देखेंगे बाद में कि कैसे मैं इसमें बास्केट बनाऊँ। अभी मैं देखता हूँ कि कैसे स्टॉक ने परफॉर्म किया है। तो अगर मैं यहाँ से प्ले बटन दबाता हूँ तो आप देख सकते हो कि किस तरीके से इसने मूवमेंट किया हुआ है यहाँ पर, ठीक है। सो अभी अबाउट इंडिया को आप देख सकते हो कि 20 जून से यहाँ पर इसने एंट्री किया, राइट। अबाउट इंडिया में मुझे दिख रहा है कि 20 जून को इसने एंटर किया। तो मैं चार्ट पर एक बार जाता हूँ और देखता हूँ कि अबाउट इंडिया कहाँ पर है, ठीक है। तो हम एनालाइज में जाएंगे, ओके। सो एनालाइज में जाने के बाद मैं चार्ट ऑर्डर एंड ट्रेड पे मैं सेलेक्ट करता हूँ, ठीक है। चार्ट ऑर्डर एंड मैंने सेलेक्ट किया और यहाँ पर मैं एंटर करता हूँ अबाउट इंडिया, ठीक है। अबाउट इंडिया इसका मैं लेता हूँ 15 मिनट का चार्ट या फिर हम 1 आवर का भी ले सकते हैं, ओके। तो चलिए 1 आवर का हम चार्ट लेते हैं और 20 तारीख को हम देखते हैं, ठीक है। सो यहाँ पर आप देखिए 20 जून का डेटा ये रहा, ठीक है, 20 जून को। तो 20 जून को मुझे बता रहा है कि ये यहाँ पर मोमेंटम में आया था, मतलब यहाँ पर मेरे Relative Performance Graph जो है उसमें आया था बुलिशनेस में, ठीक है। तो अगर मैं यहाँ पर ट्रेड बनाता हूँ, ठीक है, आप देख सकते हो कि इसी जगह पे ये कैसे यहाँ पर इसने घुमा था। उसने उसी दिन जाके इंट्राडे में उसने मुझे रिटर्न दिया था, बट मुझे इसको पोजिशनली होल्ड करना है। तो अगर मैं यहाँ पर ट्रेड बनाता हूँ तो आप किस तरीके से देखो, यहाँ तक मुझे यहाँ पर मोमेंटम इसने दिया है। राइट फ्रॉम आप देख सकते हो 26,800 से लेकर इसने मुझे दिया है 28,200 तक, 28,200 तक, ठीक है। सो ऑलमोस्ट आप देखोगे यहाँ पे आपको कितना दिया है इसने, 1000 पॉइंट से ज़्यादा का डिफरेंसेस इसने दिया है, ठीक है। 1200 प्लस 200 हम लोगों को 1400 पॉइंट्स का डिफरेंस दिया हुआ है। तो अगर मैं यहाँ पर बाय करता हूँ किसी ऑप्शन को तो मैं ये क्लियर कह सकता हूँ कि मैंने उस ऑप्शन को यहाँ पर बॉटम से मैंने पकड़ा है, ठीक है। जो मैं आपको चार्ट दिखाने की कोशिश कर रहा था कि कैसे ऐसे मूव करके ऐसे नीचे जाता है फिर अगेन मूव जाता है, तो ये वो वाला सिस्टम है कि हमने यहाँ पर किसी चार्ट को, मैंने किसी भी चार्ट को या किसी स्टॉक को हमने बॉटम से कैच किया है, ओके। सो अगर मैं इसमें कोई ट्रेड बनाता हूँ ऑन 20, ठीक है, तो हम एक काम करेंगे, ट्रेड देखेंगे कि अगर उसमें बना होता तो मुझे कितना ट्रेड मिलता, पैसा मिलता। तो ट्रेडिंग में जाके मैं option strategy बिल्डर पे जाता हूँ, ऑप्शन आर्किटेक्ट, अबाउट इंडिया है, ठीक है। एक्सपायरी 25 जुलाई का हम लेते हैं, ठीक है। अभी अगर मैं उसमें चार्ट में भी देखता हूँ 26,800, ठीक है, हम चार्ट में देख लेते हैं कि अबाउट इंडिया का क्या मेरा पोजीशन बना हुआ है, ठीक है। सो अबाउट इंडिया 25 जुलाई 26,800, ठीक है। सो यहाँ पर हम जरा टाइप कर लेते हैं 25 जुलाई 24, ओके, और 26,000, ठीक है, 27 या 26,800 का कॉल, ओके, 26,750, ओके। सो 750 का कॉल, 800 का कॉल नहीं मिलेगा वहाँ पर, तो 750 का कॉल हमने लिया, ठीक है। तो इसको मैं डेटा देखता हूँ 1 आवर के इसमें, ऑलराइट। सो यहाँ पर देख सकते हो ये हाईली इलिक्विड है, ठीक है। तो मेरे ख्याल से हमें वहाँ पे राउंड ऑफ कर लेना चाहिए, हाईली इलिक्विड वाला ऑप्शन हमें कभी नहीं लेना चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पर मैं इसको 750 वाला नहीं, थोड़ा 500 वाला लेते हैं, ओके। तो 500 कॉल, तो देखिए उसमें मुझे थोड़ा सा मिला हुआ है, ठीक है। तो 1100 से लेकर अगर मैं यहाँ पर, ये भी एक्टिव नहीं हुआ है, तो अगर उसके पहले का मैं डेटा अगर देखूँ यहाँ पे, तो हो सकता है कि मुझे उसमें एक अच्छा ट्रेड मिले, ठीक है। तो अगर मैं यहाँ पर फ्यूचर की मैं बात करूँ तो फ्यूचर में एक बार देख लेते हैं कि फ्यूचर में उसका प्राइस क्या था, और फ्यूचर के डेटा के हिसाब से मैं इसमें ट्रेड ले लेता हूँ, ठीक है। सो अगर थोड़ा मुझे ये देखना है, क्योंकि हाईली लिक्विड स्टॉक है, तो थोड़ा मुझे इसको देखना पड़ता है कि किस तरीके से मुझे वहाँ पर कुछ मिल रहा है कि नहीं, ठीक है। तो ठीक है, 28, 20 को देखिए एक्टिव हुआ था, तो ये कह सकते हैं हम इसमें बना सकते हैं। तो 800 का लेवल था, आप देख सकते हैं कि कैसे ये 1300 तक गया हुआ है, ठीक है। इसमें वैसे उसी दिन वहां तक गया था, लेकिन आगे भी अगर मैं कैरी फॉरवर्ड करता हूं तो मुझे कैसे 1300 का यहाँ पर मिला हुआ है, ठीक है। तो मैं यहाँ पर आपको ये समझाना चाह रहा हूँ कि कैसे मैं किसी ऑप्शन को बॉटम से पकड़ सकता हूँ। अब ये इलिक्विड स्टॉक है तो इसका स्टोरी डिफरेंट है। अगर वहीं पर मैं दूसरा कोई स्टॉक पकड़ता हूँ, ठीक है, जैसे हम SBI का पकड़ते हैं, ठीक है, Relative Performance Graph में SBI भी था, ठीक है। सो SBI को अगर मैं लेता हूँ उसके पहले, ठीक है, सॉरी SBI, जरा प्ले कर लेते हैं और देखते हैं कि SBI हमारा कैसे आता है। SBI को देखते हैं, अबाउट इंडिया आया हुआ है, ONGC, okay, SBI around 24, ठीक है।
सो SBI around 24-25 यहाँ पर मुझे बनता हुआ दिख रहा है, ठीक है, 24-25। चलिए तो 24, 25, 27 ऐसे इसके आसपास हम लेते हैं SBI को। तो SBI मुझे यहाँ पर थोड़ा न्यूट्रल जोन से थोड़ा घूमता हुआ दिख रहा है, तो मैं आगे वेट करूंगा और वहाँ से आप देख सकते हो कि कैसे यहाँ पर रिटर्न आया और वहाँ से ऊपर गया, ठीक है। अगेन SBI follow किया इसने, मुझे देखना है, मैं ऑलवेज कभी भी ट्रेड लूंगा, जैसे मैंने बताया वो न्यूट्रल जोन से बाहर निकला तब ट्रेड नहीं बनाना है, हमें वीक जोन से निकल रहा तभी ट्रेड बनाना है। तो एक बार वो वीक जोन न्यूट्रल में गया, वापस से आया, उसको अवॉइड करिए। अभी वापस से ये वीक जोन में जाके यहाँ पर एंटर किया, ठीक है। तो मेरा ट्रेड 3 जुलाई को इसमें बनता है, राइट। तो 3 जुलाई को अगर मैं उसका चार्ट ओपन करता हूँ तो आप देख सकते हो कि कैसे 3 जुलाई को SBI ने अच्छा रिटर्न दिया वहाँ से, ठीक है। तो यहाँ पर मैं SBI को जस्ट अ मिनट, अगर मैं SBI enter करता हूँ, SBIN, ठीक है। सो इसको टाइम फ्रेम रख लेते हैं 1 आवर, ठीक है। सो 1 आवर के हिसाब से मुझे दिखेगा कि 3 जुलाई से कैसे यहाँ पर मुझे अच्छा रिटर्न दिया है, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि 3 जुलाई है यहाँ पर, ठीक है। 3 जुलाई को कैसे यहाँ पर मुझे एक अच्छा यहाँ पर रिटर्न मिल सकता है, राइट। यहाँ पर आप क्लियरली देख सकते हो कि कैसे मुझे यहाँ पर बॉटम मिला है, ठीक है। तो जो मैं बता रहा था कि मुझे एक बॉटम मिले, तो यहाँ पर मुझे SBI card में मुझे बॉटम मिला हुआ है, ठीक है। इसमें लिक्विडिटी का भी प्रॉब्लम नहीं है, तो मैं कह सकता हूँ कि अगर मैं यहाँ पर बॉटम पे पकड़ता हूँ 3 जुलाई को, तो मुझे यहाँ से यहाँ तक कितना अच्छा रिटर्न यहाँ पर आपको मिल गया, ठीक है। तो राइट फ्रॉम 830 टू 860 पूरा इसका ऑप्शन गया हुआ है, ठीक है। तो इस तरीके से मैं RPG को यूज़ करके यहाँ पर कैसे एक ऑप्शन को बॉटम से मैं पकड़ सकता हूँ, ठीक है। तो ये था हमारा RPG tool, जहाँ पर हमने इसको एनालिसिस करके किसी पर्टिकुलर स्टॉक के अंडरलाइन को, स्टॉक के एसेट को, I mean underlying को, सॉरी इसको कट करो, ठीक है। तो ये था हमारा RPG tool, जिसको मैं यूज़ करके किसी भी स्टॉक को एनालाइज कर सकता हूँ और उसके एक ऑप्शन में अच्छे से ट्रेड बना सकता हूँ। मैं उसको बॉटम से कैच कर सकता हूँ, जब भी इस सिस्टम में आए मैं उसमें एक ट्रेड बना सकता हूँ। अकॉर्डिंग टू स्ट्राइक रेशो वहाँ पर मुझे एक अच्छा रेशो, अच्छा प्रॉफिट मुझे मिल सकता है। सो आज के लिए सिर्फ इतना ही। ये सेक्शन में जितना भी मैंने बताया आपको, इसको फॉलो कर सकते हो और एक अपने ट्रेडिंग जर्नी को अच्छे से इम्प्रूव कर सकते हो। सो मैं धन्यवाद राजभर। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक एंड शेयर कीजिए। धन्यवाद।